आज की रेसिपी है मटर mushroom with cream. Hi everyone, मैं हूँ निकी एंड मेरे चैनल होमली रेसिपी में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे मटर मशरूम विथ क्रीम। एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। आप इसे घर में कैसे इजीली बनाएँगे वो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन पहले पाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई गर्म होने के बाद उसमें वन स्पून ऑयल डाल देंगे। ऑयल गर्म होने के बाद उसमें हाफ़ इंच दालचीनी, दो इलायची एंड लौंग को डाल देंगे। फिर इसमें ginger, garlic and green chilli को डालेंगे। इसको एक मिनट तक फ्राई करेंगे। एक मिनट के बाद ये देखिए हमारा जिंजर गार्लिक थोड़ा फ्राई हो गया है। अभी हम इसमें एक कटा हुआ ऑनियन को डाल देंगे। ऑनियन थोड़ा सॉफ्ट होने तक हम इसको फ्राई करेंगे। थोड़े देर के बाद ये देखिए ऑनियन सॉफ्ट हो गया है। फिर हम इसमें दो कटे हुए टमाटो को डाल देंगे। इसके साथ थोड़ा सॉल्ट ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करके हम टमाटो को फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम में इसको कवर करके हम टमाटो को पकने देंगे। टमाटो को हम बीच बीच में ऐसे चलाते रहेंगे, वरना टमाटो नीचे से जल जाएगा। ये देखिए टमाटो अच्छे से पक गया है। अभी हम गैस को ऑफ़ कर लेंगे। इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसको ग्राइंड करेंगे। अभी हम मशरूम को काट लेंगे। आप अपने पसंद के हिसाब से मशरूम को काट सकते हैं। मैं इसको ऐसे काट रही हूँ। ये देखिए, मैंने सारे मशरूम को ऐसे छोटे पीसेस में काट लिया है। हमने जो ऑनियन टमाटो को फ्राई किया था, वो अभी ठंडा हो गया है। इसको जार में डाल देंगे। बिना पानी ऐड किए ही इसको ग्राइंड करेंगे। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे ही पेस्ट बना लेंगे। अभी हम एक पॉट में पानी को गर्म करेंगे। पानी गर्म होने के बाद उसमें थोड़ा सा सॉल्ट, थोड़ा सा हल्दी पाउडर मिला देंगे। फिर इसको हाई में रख के बॉईल होने देंगे। पानी जब उबलना शुरू हो जाएगा, तब हम इसमें कटा हुआ मशरूम को डाल देंगे। हम मशरूम को ज़्यादा टाइम बॉईल नहीं करेंगे, बस दो से तीन मिनट तक इसको बॉईल करेंगे तो इसमें जो भी इम्प्योरिटीज़ होगा वो सब निकल जाएगा। तीन मिनट के बाद ये देखिए मशरूम अच्छे से बॉईल हो गया है। अभी हम गैस को ऑफ़ कर लेंगे, फिर हम मशरूम को स्ट्रेन कर लेंगे। मशरूम को स्ट्रेन करने के बाद इसको एक बार ठंडा पानी में ऐसे धो देंगे तो इसका कुकिंग प्रोसेस बंद हो जाएगा। अब हम मटर मशरूम का ग्रेवी बनाएँगे। इसमें वन स्पून ऑयल डाल देंगे।
उसके साथ थोड़ा सा बटर डाल देंगे। बटर मेल्ट होने के बाद उसमें हाफ़ स्पून जीरा, एक तेज़पत्ता को डाल देंगे। उसके साथ वन कप ग्रीन मटर को डालेंगे। ग्रीन मटर को हम दो से तीन मिनट तक फ्राई करके पकने देंगे। कवर करके मीडियम फ्लेम में इसको फ्राई करेंगे। कुछ देर बाद ये देखिए मटर हमारा अच्छे से फ्राई होके पक गया है। अभी हमने जो पेस्ट बनाया था उसको इसमें डाल देंगे। जिस जग में हमने ग्राइंड किया था उसी जग में थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करके इसके साथ डाल देंगे। फिर उसमें one spoon red chilli powder, half spoon हल्दी पाउडर, वन स्पून धनिया पाउडर को डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करके पाँच से दस मिनट तक फ्राई करेंगे, जब तक तेल मसाला से अलग ना हो जाए। इसको मीडियम फ्लेम में रख के कवर करके हम मसाला को फ्राई करेंगे। मसाला को बीच बीच में ऐसे चलाते रहेंगे, वरना मसाला नीचे से जल जाएगा। ये देखिए मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है, कलर भी चेंज हो गया है। अभी हम इसमें उबला हुआ मशरूम को डाल देंगे, उसके साथ सॉल्ट देख के ऐड करेंगे। सॉल्ट हम देख के ऐड करेंगे क्योंकि पहले एक बार ऐड कर चुके हैं। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मशरूम को मसाला के साथ फिर से एक से दो मिनट तक पकाएँगे। इसको कवर करके मीडियम फ्लेम में इसको फ्राई करेंगे। ये देखिए मशरूम मसाला के साथ अच्छे से फ्राई हो गया है। अभी हम इसमें एक गिलास पानी दे देंगे। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो और थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मीडियम फ्लेम में इसको पाँच मिनट तक पकने देंगे। कवर करके इसको पकने देंगे। बीच में थोड़ा इसे चलाते रहेंगे, वरना ग्रेवी नीचे से जल जाएगा। पाँच मिनट के बाद ये देखिए ग्रेवी ठीक हो गया है। अभी हम इसमें वन स्पून गरम मसाला को डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर से इसको दो मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकाएँगे। दो मिनट के बाद ये देखिए हमारा मटर मशरूम का ग्रेवी रेडी हो गया है। बहुत ही अच्छा दिख रहा है। गैस के फ्लेम को लो में ले आएँगे। फिर इसमें दो से तीन स्पून क्रीम डाल देंगे। क्रीम डालने के बाद हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएँगे, वरना टेस्ट ख़राब हो जाएगा। धनिया पत्ता को डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद गैस को ऑफ़ करके इसको एक सर्विंग बाउल में निकाल देंगे।
ये देखिए हमारा मटर मशरूम विथ क्रीम रेडी हो गया है। बहुत ही अच्छा एंड कलर बहुत अच्छा दिख रहा है। आप इसे रोटियाँ चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। आप ये मेरी वीडियो देख के रेसिपी ज़रूर ट्राई करें एंड मुझे फीडबैक कमेंट बॉक्स में लिख के बताएँ। आई होप कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए हो तो मेरे वीडियो में लाइक कमेंट करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you guys for watching my video. Keep cooking, keep sharing. Bye bye.